जब फ्रेंड्स हम excel पे काम करते हैं और उसमें जब data entry करते हैं तो एक बहुत बड़ी समस्या हमें आती है कि जब हम कुछ भी सेल में data entry करते हैं साथ में हमें टाइम डेट टाइप करने पड़ता है हर बार। लेकिन अब आपको हर बार डेट या टाइम टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप सेल में अपना data entry के लिए स्टार्ट करेंगे या वन सीरियल में टाइप करेंगे या फिर कुछ भी टाइप करेंगे जैसे ओप्पो, तो फ्रेंड्स यह फंक्शन कैसे काम कर रहा है, इसका फार्मूला क्या है, चलिए आपको इस वीडियो में बताता हूँ। फ्रेंड्स अभी तक हमारे इस चैनल को, C TECH चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल बटन को भी दबाइए। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम इस सेल में एक डेटा टाइप कर लेते हैं, जैसे कंपनी का नाम ओप्पो लिख देते हैं। आप सीरियल में वगैरह कुछ भी टाइप कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर लिख लिए। उसके बाद में इस सेल में हमें ऑटोमेटिक डेट लेके आना है या फिर टाइम लेके आना है। तो ऑटोमेटिक डेट लेके आना है इस सेल में, तो आप इस सेल को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में फाइल पे जाइए और फाइल जाके ऑप्शन पे जाइए। ऑप्शन पे जाके आपको जनरल, देखिए excel ऑप्शन पे जाकर आपको फार्मूलाज पे जाना है और उसके बाद में आपको अनेबल पे चेक करके ओके कर दीजिए। ठीक है, यदि आपको ऑप्शन इस जगह से नहीं मिलता है फाइल पे जाके, तो आप इस जगह पे राइट क्लिक करके कस्टम रिबन पे भी जाकर ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सीधे फार्मूला लगाते हैं। तो इस पे गए, सबसे पहले इक्वल टू इक्वल टाइप करते हैं। उसके बाद में हम लिखते हैं if, if function bracket start, और हमारा जो सेल है जिसके अकॉर्डिंग इसमें ऑटोमेटिक डेट आएगा, मतलब जब इसमें data entry करेंगे तो डेट आएगा, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और लेस देन और ग्रेटर देन का साइन डाल देते हैं, inverted comma start close comma. ठीक है, उसके बाद में फिर से इफ ब्रैकेट स्टार्ट कर लेंगे और किस सेल में हमें डेटा लाना है, तो हमें इसी सेल में डेटा लाना है, इसके इसमें एक्टिव चाहिए हमें डेटा नाउ का, तो हम ए थ्री है जिसमें हमें ऑटोमेटिक डेट लेके आना है, तो हम यहाँ पर ए थ्री टाइप कर लेते हैं, इन्वर्टेड ओ सॉरी लेस देन और ग्रेटर देन का साइन डाल लेते हैं, फिर से inverted comma start close comma. अब हमें नाउ का फार्मूला इसमें लगाना है, तो फिर से A three A three comma N O W. उसके बाद फ्रेंड्स ब्रैकेट को हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्लोज कर देंगे, एक और ब्रैकेट क्लोज करेंगे, comma inverted comma start close bracket close और एंटर। फ्रेंड इसमें डेट गलत आ रहा है, हो सकता है कभी कोई फार्मूला में आपको कोई प्रॉब्लम हो, इशू हो, तो डेट वगैरह आप गलत आ जाए, तो आप सिंपल इसको क्या कीजिए, डिलीट कर दीजिए। ठीक है, और उसके बाद में वन टाइप करके देखिए तो डेट सही हो गया। फिर से ओपन टाइप करके देखिए, ठीक है, तो सही हो गया। तो फ्रेंड्स ये कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप एक ही सीट पे कई बार इस फार्मूले को ट्राई करते हैं, लगा कर देखते हैं, तो ऐसा आपको फेस करने को मिलेगा। जब फर्स्ट टाइम करेंगे तो ऐसा दिक्कत आपको नहीं आएगा। ये दिक्कत आता है सिर्फ फाइल पे जाकर ऑप्शन और फार्मूला पर जब ये टिक नहीं लगेगा तो आपको डेट यहाँ पर सही शो नहीं करेगा, तो आप इसको ध्यान रखिएगा।
यदि आपको इस तरह से कभी एरर आ जाए तो आप सिंपल डिलीट करके फिर से वन टाइप कर दीजिए। ओके, अब मैं इसको यहाँ से कॉपी करके देखता हूँ इस तरह से, जितना आपको कॉपी चाहिए तो बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है। अब मैं सेंटर में ओप्पो लिखता हूँ, ठीक है, या फिर कोई नेम लिखता हूँ, यहाँ पर एक के लिख देता हूँ, तो क्या काम कर रहा है, तो देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल काम कर रहा है। इस सेंटर में मैं टू टाइप कर देता हूँ, फाइव, तो डेट काम कर रहा है। साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आप नेक्स्ट डेट में जब इसमें data entry करेंगे तो नेक्स्ट डेट का डेट आएगा, पिछला डेट कुछ भी चेंज नहीं होगा, रीसेट नहीं होगा। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोगों को एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, एक छोटा सा फार्मूला कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पे। तो फ्रेंड्स अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल बटन को दबाइए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।